Hello everyone, आज हम इस वीडियो में करेंगी क्लास 7 की सब्जिक इंग्लीज का चैप्टर सेकीन अग गिफ्ट अफ चपल्स की सभी कोशन एंड आंसर्स जिने हम इंग्लीज एंड हिंदी दौनों लेंग्विज में समझेंगे तो फटा फर्स से स्टार्ट करते हैं वीडियो को सबसे पहले देखेंगे पार्ट फर्स की कॉम्प्रेहेंशन चेक के कोशन कोशन फर्स है वे क्या रहस्य था जो मीना ने म्रिदू के साथ शेयर किया था आंसर है मीना शेयर दे सिक्रेट आफ दे किटी that they have found in the front of their house and have kept in their backyard मीना ने बिल्ली के बच्चे के रहस्य को सेयर किया जो उन्हें अपनी घर के सामने मिला था और जिसे उन्होंने अपनी पिछले आंगर में रखा था रवी को बिल्ली के बच्चे के लिए दूद कैसे मिलता है आंसर देखते हैं रवी ब्रिंग्स मिल्क फ्रम दे केचिन सेंग देट ही वस फीलिंग हंगरी रवी रसोई से दूद लाते हुए कहता है कि उससे भूक लग रही थी यहां तक कि वे पाती को यह साबित करने के लिए उससे पीता भी है कि वेह वास्तम में भूका था फिर वे पिछवाड़ी में टंबलर लाता है और उसे नारिल के खोल में खाली करता है बिल्ली के पुरवजों के बारे में कौन कहता है क्या आप उस पर बिलीव करते हैं रवी ने कहा कि बिल्ली के बच्चे के पुरवज पल्लव राजाओं के शेट थे नहीं मुझे उसकी कहानी पर विश्वास नहीं है रवी को एंपी पुनई के बारे में बहुत कुछ कहना है यह कौन सा वाक्य दर्शाता है फर्स्ट वह मृदु को प्रभावित करने की कोशिश कर रहा है सैकिन उसकी नौलेज इतिहास के बारे में अच्छी है थर्ड उसकी पास एक समृत कल्पना है फोर्थ वह एक बुद्धिमान बच्चा है इन में से कौन से स्टेटमेंट से आप एग्री करते हैं या डिस एग्री करते हैं तो आंसर देखते हैं रवी हैस अलोट तो से अबाउट एमपी पुन्नाई रवी एमपी पुन्नाई के बारे में बहुत कुछ कहता है ये वाग के दर्शाते हैं कि इतिहास के बारे में उसका ज्यान इसपस्ट है उसके पास एक समृत कल्पना है वह एक बुद्धिमान बच्चा है वह क्या शोर था जिसने मृदू को चौका दिया था और महंद्र को डरा दिया था आंसर है अब देखते हैं इस चेप्टर के पार सेकिंड के कॉम्प्रेहेंशन चेक के कोश्चन संगीत गुरू के नोर्स बिलकुल एक्कुरेट राख के साथ द्रश्यमान ट्रेक में पूरी तरे से अच्छे से लग रहे थे क्या भिकारी रुक्मनी के घर पे पहली बार आया था? अपने जवाब के लिए कारन दें आंसर है नहीं वह भिकारी पिछले एक सब्ता से रुक्मनी के घर आ रहा था भिकारी ने खुद ये कहते हुए इस बात की पुष्टी की कि वह रुक्मनी की दयालूता की कारण ही एक सब्ता से जीवित है एक तिवर वी आकर की रेखा उसकी बोहो की बीच बनी हुई थी यहें आपको रुक्मनी की मूर के बारे में क्या सुझाब देता है आंसर है वी आकर की रेखा बताती है कि रुक्मनी बहुत गुस्से में थी और बच्चों पर अपना आपक हो बैटी थी सबसे पहले देखेंगे रवी जो है लल्ली के वाईलिन बजाने की तुलना किससे करता है तो आगे जो ल्ली के पड्री के उतरने से अर्थ देखते हैं पूरी लाइन का मिच की ट्रे के नीचे छिपने की कोशिश में महेंदरन के उपर कुछ मिच गिर जाती है शिपने अपनी वाइलिन पर कुछ नोट्स चलाए और लल्ली उसकी वाइलिन पर उनसे पीछे रह गई बिकारी ने कहा कि घर की दयालू महिलाएं बहुत उदार हैं और उसे एक सपता से जीवित रहने में उससे मदद मिली है फिफ्स सेंटेंस है आफ्टर दर लेसन वन ओवर दर म्यूजिक टीचर आस्ट लल्ली इव ब्लैंक ब्लैंक में आएगा शी हैड सीन हिज चपल्स लेसन समाप्त होने के बाग संगी सीशक ने लल्ली से पूछा कि क्या उसने उनके चपल देखे हैं संगी सीशक को जैसे खिडकी से देखा गया था उनका वर्णन करें आँसर है और देखेंगा जैसे के लाग से लग ब्लैंक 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 में आएगा पूरे अंसर का हिंदियर देखते हैं उन्होंने गोल्डन वॉर्डर वाली धोती पैन रखी थी उसका बड़ा पैर फर्श पर रखा हुआ था और वहें अपने खुरदरे पैर की अंगुटे को फर्श पर मार रहे थे नेक्स वर्किंग विद टेक्स का थार्ड कोशन का फर्स पार्ट है और म्रिदू ने कैसे निशकर्ष निखाला कि भिकारी के पास चपल खरीदने के पैसे नहीं थे आंसर है भिकारी ने बच्चों को अपने पैर दिकार दिकाला का फर्स पर रहे थे उसके नंगे पैरों पर गुलाबी फफोले थे तो म्रिदू ने निशकर्ष निकाला कि उसके पास चपल खरीदने के पैसे नहीं थे नेक्स कुशन सेकींड देखते हैं वह अपनी चिंता दिखाने के लिए क्या सुझाव देती है आंसर है म्रिदू भिकारी के बारे में चिंती थी उसने भिकारी को एक जोड़ी चपल देने का सुझाव दिया क्या आपके बच्चे हैं वह शुरू हुई फिर वे उस सुकता से शान देखकर अधिक धीरे धीरे चले गए किसी को बरामदे में देखा तो first question है what do you think रुकमनी really wanted to ask आंसर है रुकमनी wanted to ask the children what they have done with the chappals आप क्या सोचते हैं क्या रुकमनी वास्ता में कुछ पूछना चाती थी आंसर है रुकमनी बच्चों से पूछना चाती थी कि उन्होंने चappal के साथ क्या किया है next question 4 का second part है why did she change her question उसने अपना question क्यों बदला? आंसर है, she changed the question finding the children serious and quiet. She became sure that the children had something to do with the chappals. उसने बच्चों को गंभीर और शान्त पाते हुए अपने सवाल को बदल दिया था. उसे यकिन हो गया था कि बच्चों ने चपलों के साथ कुछ न कुछ किया है. Next question fourth का third part है, what did she think had happened? उसने क्या सोचा था कि क्या हुआ था? आंसर है, she thought that the children would have hidden the chappals somewhere. उसने सोचा कि बच्चों ने चपलों को कही न कहीं छुपा दिया होगा. Next question fifth है, on getting Gopu Mama's chappals, the music teacher tried not to look too happy. Why? गोपु मामा की चपले मिलने पर संगी सिख्षक ने बहुत खुश दिखने की कोशिश नहीं की. क्यों? आंसर है, music teacher's chappals were old but he lied to Lally saying that they were brand new. Gopu Mama had hardly used his new chappals. The music teacher was happy getting them but was trying to hide those feelings. He tried to show that he was upset with the children and with his laws. पूरे आंसर का हिंदी अर देखते हैं, संगी सिख्षक की चपल पुरानी थी लेकिन उन्होंने लली से ये क्याते हुए जूट बोला कि उनकी चपले नई थी. गोपु मामा ने शायद ही अपनी नई चपलों का यूज किया था. संगी सिख्षक उने पाकर खुश तो थे पर अपनी भावनाव को छिपाने की कोशिश कर रहे थे और ये दिखाने की कोशिश कर रहे थे कि वे बच्चों के साथ अपने हुए नुकसान से परिशान थे. चपलों का उपाहर मिलते ही भिकारी एक मिनट में गायब हो गया था उसे जाने की इतनी जल्दी क्यों थी? आंसर है, the beggar was in a hurry to leave after getting the चपल because he knew that the children have got them for him without seeking the permission of the elders. He feared they might be taken back from him so he left in a hurry. भिकारी को चपल मिलने के बाद जल्दी जाने की इसलिए थी क्योंकि वे जानता था कि बच्चों ने बड़ों की अनुमती के बिना उसे वे दी थी तो उसे डर था कि वे उससे चपल वापस ले सकते हैं इसलिए वे जल्दी चला गया. Next working with the text का 7th question है Walking towards the kitchen with Mridu and Meena, Rukmani began to laugh. What made her laugh? Mridu और Meena के साथ रसोई की और घूमते हुए रुकमनी हसने लगी. किस बात ने उसे हसाया? Answer है, Rukmani was laughing amazing Gopu Mama without his चपलs. He had the habit of taking out his shoes immediately after coming home and putting on those चपलs. He laughed wondering what excuse would she give to him and what would be his reaction. Rukmani हस रही थी, Gopu Mama को अपनी चपलों के बिना सोच कर, क्योंकि उन्हें घर आने के बाल अपने जूते बाहर निकालने और उन चपलों पर बैठने की आदत थी. वे ये सोच कर हसती है कि वे हैं उन्हें क्या बाहना देगी और उनकी प्रतिक्रिया क्या होगी? Next part है, Working with Language. Question first है, Read the following sentences. First sentence है, If she knows we have a cat, pati will leave the house. Second sentence है, She will not be so upset if she knows about the poor beggar with sores on his fact. Third sentence है, If the chappas do fit, will you really not mind? Notice that each sentence consists of two parts Notice करिएगा आप कि प्रतिक sentence जो है वो दो parts में divide है The first part begins with if It is known as if clause जो first part है वो if से start हुआ है And rewrite each of the following pairs of sentences as a single sentence Use if at the beginning of the sentences यहाँ example की तोर पे दूस sentences दिये हुए है जिनका if use करके भी बताया गया है First sentence है walk fast you will catch the bus जल्दी चलो तभी तुम बस को पकड़ोगे तो इसका if use करके बनाया है sentence If you walk fast you will catch the bus यदि तुम जल्दी चलोगे तुम बस को जल्दी पकड़ोगे Second sentence है don't spit on the road you will be found road पर थूको नहीं यह तो तुमारा fine लग जाएगा तो इसका if use करके बनायांगे sentence If you spit on the road you will be fine यदि तुम road पर थूकोगे तो तुमें fine लगेगा अब देखते हैं question First sentence है don't tire yourself now you will not be able to work in the evening तो इसका if use करके हम sentence बनायांगे If you tire yourself now you will not be able to work in the evening Second sentence है study regularly you will do well in the examination If use करके हम sentence बनायांगे If you study regularly you will do well in the examination Next आगे third sentence देखते हैं Work hard you will pass the examination in the first division If use करेंगे If you work hard you will pass the examination in the first division Fourth sentence है Be polite to people they will also polite to you If use करेंगे If you are polite to people they will be polite to you Fifth sentence है don't tease the dog it will bite you If use करेंगे If you tease the dog it will bite you Next working with language में second question है Fill in the blanks in the following paragraph Paragraph दे रखा है जिनमें हमें कुछ blanks दे रखे हैं जिनने हमें फिल करना है Paragraph है Today is Sunday I am wondering whether I should stay at home or go out If I blank go दे रखा है तो blank में क्या आएगा Go If I go out I blank miss दे रखा है तो यहां आएगा Will miss I will miss the lovely Sunday lunch at home If I blank Bracket में दे रखा है stay यहां भी stay आएगा blank में तो sentence बनेगा If I stay for lunch I blank आगे दे रखा है miss Miss की जगे यहां आएगा Will miss Sentence बनेगा I will miss the Sunday film showing at अच्छना Theater I think I will go out and see the film Only to avoid getting too fat Next working with English का last third question है Complete each sentence below by appropriately using any one of the following 3 sentence दे रखे हैं हमें हाँ जिने यूज करके हमें complete करना है प्रतेक sentence को जो की है if you want to Oblique if you don't want to Oblique if you want him to First sentence है don't go to the theater blank Blank में क्या आएगा If you don't want to Sentence complete होगा Don't go to the theater if you don't want to Second sentence है He will post your letter blank Blank में आएगा If you want him to Poora sentence होगा He will post your letter if you want him to Third sentence है Please use my pen blank Blank में आएगा If you want to Sentence complete होगा Please use my pen if you want to Fourth sentence है He will lend you his umbrella blank Blank में आएगा If you want him to Complete sentence बनेगा He will lend you his umbrella If you want him to Next fifth sentence है My neighbor Ramesh will take you to the doctor Blank Blank में आएगा If you want him to Poora sentence होगा My neighbor Ramesh will take you to the doctor If you want him to Next sixth sentence है Don't eat it Blank Blank में क्या आएगा If you don't want to Pura sentence होगा Don't eat it If you don't want to Next part Speaking and writing है जो हमें खुश से Imagine करके Solve करना है तो आप इस पार्ट को खुश से करने की कोशिश करिएगा If फिर भी कोई प्रॉबलम आए तो आप मुसे Comment box में Comment करके पूश सकते हैं तो अब हम फिर मिलेंगे इससे आगे Next chapter के वीडियो के साथ Thanks for watching अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और शेयर करें और ऐसे ही और भी बहुत सारे यूस्फुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरू करें